नमस्कार अपरिय विदार्ति गणों, आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हैं आज की इस इन्नवत्य की पूर्टेंट क्लास के अंदर क्योंकि यहां से हम स्टार्ट करने वाली हैं अपनी नंबर सिस्टम को इससे बहले हमने जो है जोड़ गटाव गुनावाग के अंदरूब में थोड़ी बहुत वीडियोज को देखा है अब हम बात करेंगे नंबर सिस्टम के महतपुन क्यूसनों के बारे में संख्या बत्ती हमारे पास किस-किस प्रकार के क्यूसन से बनती है और किस प्रकार के क्यूसन से आपके जो है वो प्रिक्षा में देखने को मिले है सबसे पहले सुरुवात करती है प्यारे विदारतियों हमारे पास नंबर एक नंबर जो क्यूसन है उससे पहला किस्टन कहता है कि सबसे चोटी ए भाजे संख्या कौन सी है तो सबसे पहले आपके सामने सब्द आया है एक ए भाजे संख्या अब इसको जानना बहुत जुरूरी है क्योंकि जब तक हमें ए भाजे संख्या के बारे में पता नहीं होगा पर किस परकार से हम पता लगाएंगे कि वो संक्य चोटि कौनसी है तो पिर ये विदारते गणों संक्याई कौन सी होती है तो संक्या हमारे पास एक के अत्रिक्त अब सबसे पहले आपको द्यान रखना है एक को चोड़ना है एक अत्रिक्त वे धन पुना के अप्राक्तिक संक्याई जो की एक तथा स्वम के अत्रिक्त किशी और संक्यासी विवाजित नहीं हो एक वे स्वम के अत्रिक्त क्या होने चाहिए नहीं किसी भी संक्यासी विवाजित नहीं होने चाहिए वो हमारे पास है अवाजी संक्या हैं कहलाएगी जैसे कि मैं बात करूँ प्यारे विदार्थियों पांच की तो पांच देखिए एक तो एक से विवाजित होता हो और एक पांच से विवाजित होता है तो यहां पे देखिए यह एक अवाजी संक्या है जिसे कि मैं बात करूँ साथ की तो साथ आप देखोगे एक से विवाजित होती है और साथ से विवाजित होता है ठीक है? उसी परकार से प्यारे विदार्तियों यदि हम बात करें नो की तो नो देखिए एक से विवाजित हो रहा है तीन से विवाजित हो रहा है नो से वाजित हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास नो जो है वो भाज्य संक्या है चीक है? भाज्य संक्या है तो सबसे पहले हमने लाइन में ये लिखा था कि एक को छोड़ के यानि कि एक को छोड़ेंगे तो एक हमारे पास भाजे संख्या नहीं है, भाजे संख्या नहीं है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं दो की, तो दो को एक से विवाजित कर सकते हैं, दो से विवाजित कर सकते हैं, यानि कि दो सबसे चोटी हमारे पास भाजे संख्या बन जाएगी, यानि कि इसका जो आंसर ह होगा वो हो जाएगा कौन सा उप्सन नंबर सी यानि कि दू ठीक है और यदि ओ एभाजी संक्याओं कि यदि हम बात करें तो सरो परतम दो है फिर तीन है फिर पांच है फिर साथ है इस परकार से इनका करम चलता गाएगा आगे के किस्टनों में इनको और अधिक हम और जो कि रूड यानि कि एभाजे संक्या है यानि कि ऐसी चीज हमें बतानी है जो कि सम संक्या के साथ साथ एभाजे भी है यानि कि सम एभाजे संक्या हमें बतानी है सम एभाजे संक्या ठीक है तो प्यारी विदारतियों सबसे पहले आपको इस संक्या को सीखने के लिए स तो सबसे पहले हमें चलना पड़ेगा समसंक्या पे तो सबसे पहले समसंक्या हैं वे संक्या ही होती है जो कि दो से पूनते हैं विवाजित होती है या जिनका इकाई कांक सुन्य है दो चार छे आठ वो तो उन संक्याओं को हमने समसंक्या कहा था यदि हम एबाजे संक्याओं की बात करें प्यारी विदार्थियों तो एवाजे संक्या है सबसे पर्थम है दो है तीन है पांच है फिर हमारे पास साथ है इस प्रकार से यह चलती जाएगी आगे से आगे तो प्यारी विदार्थियों दो एक मत्र ऐसी संक्या है जो कि सम संक्या के साथ साथ एवाजे संक् अशारपी है next किसों देखिए पैरे विदारते हों तीन नूमर कह रहा है कि सबसे चोटी विसम ऐभाज ए संख्या आपको बतानी है तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ आपके सामने ऐभाजे संख्या के अब्ष जी सग्या में हमने का था क्या है, 5 और सभी दी जाएगी है तो प्यारे हुआ इसका अंसर आप कोमेंट बोक्स्के मांजम से बताईएगा कि सबसे चोटी सम विसम सबसे चोटी विसम ऐबाजय संक्या कौन सी है क्योंकि सम हमने देख ली सबसे चोटी हमने देख ली अब ये काफी important question बन जाता है क्योंकि सबसे चोटी भजय संक्या हमें पूचिया है है ना तो सबसे पहले हम बात करेंगे किस के बारे में भाज्य संक्या के बारे में कि बाज्य संक्या किसे कहते हैं अब सर्च देखिए क्या है कि ये एक से बड़ी बे प्राक्रतिक संख्याई हैं जो कि स्वयम तथा एक के अत्रिक्त कम से कम एक और संख्या से विवाजित हो सकती है कैने का त्रतपरी ये है कि प्यारी विदार्द्यों हम आई भाचे संख्याई इसमें समयली तो नहीं करते हैं और एक से पड़ी होने चाहिए जैसे कि हम बात करें सबसे पहले तो आप देखोगे चार के बारे में चार अब चार में क्या है तो आप देखोगे तो ये तो एक से विवाजित हो रही है और से विवाजित होती है प्यारे विदारतियों नेकly संख्या के बात करें तो हमारे पास है 9, फिर हमारे बात बात करने तो 15 यानि कि ए भाजे संख्याई अगर हम बात करते थे तो उन संख्याओं को यदि हम छोड़ दें तो भाजे संख्या हमें प्राप्त होती है जिनमें हमें 0 और 1 को नहीं लेना है बाकी के सभी संख्याई जो कि ए भाजे नहीं है वो भाजे संख्य बन जाएगी तो किसन कह रहा है कि सबसे चोटी बाज्य संक्या कौन सी है तो आप देखो कि सुरुवात ही चार सी हो रही है इसका मतलब है कि चार हमारे पास सबसे छोटी बाजे संख्या होगी तो इन चीजों का आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है जिसे कि आपका क्यूशन असानी से हल हो जाएगा ठीक है? चलिए बढ़ते हैं अपने next क्यूशन के ओर तो प्यारे विदारतियों next question क्या कहता है सबसे छोटी विसम भज्य संख्या कौन सी है तो यहां पर देखें विसम लगाया गया है तो इसका मतलब क्या है विसम संख्या होने चाहिए और विसम संख्या कौन सी होती है जो की दो से वाजितने हो जिनमें हमारे पास होगा एक होगा तीन होगा पांच होगा साथ होगा नो होगा इसी प्रकास से चलता जाएगा तो सबसे पहले उप्संस की तरफ देखें तो तीन पांच साथ नो सभी की सभी क्या है एक हमारे पास विसम संख्या है यदि हम तीन की बात करें तो यह एक आभाजे संख्या है जैसे कि हम बात करें आभाजे संख्याओं की तो आभाजे संख्या है हमारे पास प्यारी गद संक्याओं के बारे में बात की थी प्यारे विदार्तियों तो सबसे चोटी भाज्य संक्या कौन सी चार उससे बड़ी फिर छै फिर उससे बड़ी नो फिर उससे बड़ी पंद्रा प्यारे विदार्तियों के यह हमारे पास एक भाज्य संक्या हो जाएगी इस प्यारे में कौन कौन से अंक आते हैं जिसे कि थीन आता है वह भी हमारे पास क्या है यह पांच्छstag पान्सस के पास сोट व कर दो ईसके बाद में नौ ईगा सवक्योंं हमाते पास बादचे है जो कि विसम बाद मेश्य है । अब कहते हो फेशक न मेश्यों तो और सा करते हैं कि इस बार भी आपको इस प्रकास है देखने को मिलेगा अब देखे एक से लेके सो तक कुल कितनी एभाजे संख्याएं हैं जिसके आप उप्सन देखोगे 9 है 15 है 14 है या 25 है तो प्यारे विदारतियों सबसे पहले अगर हम शुरुआत करें तो पहले हमारे पास दो प्रकास भाजे है इसकी बात कर रहे हैं हम इभाज्या के ठीक है एभाज्या कि दो है उसके बार में हमारे पास तीन है पांच है साथ है ग्यारा है यहां यहां पर देखिए एक से लेके 10 के बीच में आ अगी है अब यहां पे आएगी 11, अगली संख्या 13 है, फिर 17 है, फिर 19 है हमारे पास, फिर हमारे पास प्यारे विदारतियों 23 आ रही है, फिर हमारे पास 39 हो जाएगी, फिर प्यारे विदारतियों आपके सामने 31 हो जाएगी, 37 हो जाएगी, 41 हो जाएगी, 43 हो जाएगी, ठिक है, 43 हो ना अब इसके बाद में आप नेक्स संख्या ले लीजिए सेनताल इसको फिर हमारे पास होजेगी त्रेपन फिर हमारे पास होजेगी 59 61 67 60 नहीं लेंगे ना 71 फिर हमारे पास है 73 फिर हमारे पास है 79 फिर हमारे पास है 83 फिर हमारे पास है 89 और फिर हमारे पास है 97 तो प्यारे विदारतियों सबसे चोटी अबाजे संख्या पूचे तो दो है अगर दो अंक की पूचे तो 11 है दो अंक के सबसे बड़ी अबाजे संख्या पूचे तो 97 में है और यदि हमें total फूचा है तो आप खोगे 25 है है ना यह हमारे पास किसन काफी सारी कराएंगे हमसे यहादी एक से 50 तक पूच ले तो आप यहाँ तक बता सकती हो 50 तक 35 है अगर हमारे पास प्यरविधारत्यों एक से लेके 25 तक पूच ले तो अभी आप इसमें आंसर बता सकती हो इसी परकार अलग अलग हम से पूछ ले तो प्यरविदार्तियों आप आसानी से बता सकती हो क्युस्तन हमारे पास था कि एक से लेके सो तक कुल कितनी आवजे संक्याई है तो इसका आंसर हो जाएगा क्युस्तन के अनुसार हम चलेंगे अब देखे इसी परकार से पूछ रहा है क्युस्तन नंबर कि एक से पचास तक कुल कितनी आवजे संक्याई है तो आप यहां से गिंती करके अराम से बता सकती हो यानि कि साथ में कितनी होगी प्यरविदार्तियों या आप हमें comment box के माध्यम से बताने का परियास कीजिएगा आप comment में इसका आंसर देने का परियास कीजिएगा ठीक है और क्युस्तन नंबर आठ भी यही कह रहा है कि एक से पच्चेस तक कुल कितनी आवजे संक्याई है तो विशम में आप क्या करते है दो को उटा देते है क्योंकि बाकि सभी क्या है ये दो एक सम संक्या है बाकि सभी विशम संक्या है यदि हमारे पास एक से पचास तक पूछ लें दो को उटा दीजिएगा कोई दिक्त नहीं है सम और विसम संक्या यदि आप से पूछ लेता है तो ध्यान पूरूब कीजिएगा ठीक है तो इस प्रकार से प्यारे विदार्तियों ये रहेगा हमारे पास पहला पार्ट जिसमें हमने नंबर सिस्टम के कुछ बैसिक से क्यूसनों को देखी है नेक्स्ट विडियो के अंदर भी उसके कुछ बैसिक से इस प्रकार से जो आपकी प्रिक्षा के अंतरगत महत्वण क्यूसन है उनको हम देखेंगे तो प्यारे विडारतियों आप से मुलाकात करते हैं अगले वीडियो के अंदर आपके जो भी क्यूसन हो उनको आप कमेंट्स माध्यम के द्वारा हम तक पहुंचाने का प्रियास कीजिएगा हम अतिस सिकर नेक्स्ट वीडियो में या अगामी वीडियो में उन सभी का हल कराने का प्रेतन करेंगे तो दने वाद प्यारे विदारतियों आज की इस वीडियो में आप सभी चुड़ने के लिए